जय हिंद दोस्तों, बिहार प्रीवियस ईयर का हम लोग प्रैक्टिस कर रहे थे, उसी क्रम में यह आज पार्ट तेरह होगा। इससे पहले हम लोग बारह पार्ट कर चुके हैं। जो भी लोग नहीं सुने हैं एक बार ज़रूर सुन लें, क्योंकि बिहार बीपीएससी के लिए प्रीवियस ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आठ से दस क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं, तो इसे एक बार ज़रूर सुन लें आप। चलिए हम आज के पहला क्वेश्चन को देखते हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि किस कारण त्यागी थी? रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि किस कारण से त्यागी थी? इसका सही आंसर हो जाएगा जलियांवाला बाग हत्याकांड। जलियांवाला बाग 13 अप्रैल 1919 को शांतिपूर्ण जनसभा पे लेफ्टिनेंट जनरल डायर ने नरसंहार करवाया था। इस घटना से रविन्द्रनाथ टैगोर ने दुखी होकर अपनी नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंदन में 13 मार्च 1940 को सर माइकल ओ डायर का हत्या किसने किया था? लंदन में 13 मार्च 1940 को सर माइकल ओ डायर की हत्या किसने किया था लंदन में? इसका सही आंसर हो जाएगा उधम सिंह। पंजाब के क्रांतिकारी नेता उधम सिंह ने जालियांवाला बाग हत्याकांड के के दोषी जनरल डायर का हत्या लंदन में जाकर कर दी थी, जिसे उन्हें वहां पर फांसी दे दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने खिलाफत आंदोलन को हिंदुओं और मुसलमानों की एकता के एक ऐसा अवसर के रूप में देखा जो सौ सौ वर्षों में भी पुनः प्रस्तुत नहीं होगा? किसने खिलाफत आंदोलन को हिंदुओं और मुसलमानों की एकता के रूप में देखा था जो सौ वर्षों से भी पुनः प्रस्तुत नहीं होगा? इसका सही आंसर है महात्मा गांधी। 24 नवंबर 1919 की दिल्ली के अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी के अधिवेशन हुआ, जिसका अध्यक्ष गांधी जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया था? इसका सही आंसर हो जाएगा 1920। 1920 में कलकत्ता में कांग्रेस के विशेष अधिवेशन में पास पास हुआ असहयोग संबंधी प्रस्ताव। दिसंबर 1920 में नागपुर में हुए कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में पुष्टि कर दी गई थी। फलस्वरूप 1 अगस्त 1920 असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई। पश्चिम भारत, बंगाल तथा उत्तरी भारत में असहयोग आंदोलन आंदोलन को अभूतपूर्व सफलता मिली। चौरी चौरा उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के पास एक कस्बा है, जहां 4 फरवरी 1922 को आंदोलनकारियों की भीड़ ने ब्रिटिश शासन की एक पुलिस चौकी को आग लगा दी थी, जिससे 23 पुलिसकर्मी जिंदा जलकर मर गए थे। गांधी जी ने इस घटना की निंदा की तथा असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया। गांधी जी इस घटना के बाद हिमालय जैसी भूल की संज्ञा दी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज को छोड़ा जबकि उसकी परीक्षा में केवल 20 दिन ही बचे थे? असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज को छोड़ा जबकि उसकी परीक्षा में केवल 20 दिन ही बचे थे? इसका सही आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण बिहार के सारण के सिताब दियारा में जन्मे स्वतंत्रता सेनानी थे। जयप्रकाश नारायण ने असहयोग आंदोलन के दौरान पटना कॉलेज छोड़ा था जबकि उनके एग्जाम 20 दिन ही बचे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साराबंदी आंदोलन 1922 में किसके नेतृत्व में हुआ था? साराबंदी आंदोलन 1922 में किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था? इसका सही आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? इसका सही आंसर हो जाएगा केरल। मोपला विद्रोह केरल के मालाबार क्षेत्र में वर्ष 1921 में हुआ था। यहाँ पर कश्तकार अधिकांश बट्टाईदार मुसलमान थे तथा जमींदार अधिकतम हिंदू थे। आंदोलन जमींदारों के शोषण के खिलाफ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज दल की स्थापना किसकी असफलता के बाद हुई थी? स्वराज दल की स्थापना किसकी असफलता के बाद हुई थी? इसका सही आंसर हो जाएगा असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद स्वराज पार्टी यानी कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का गठन मार्च 1923 में सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने किया था। सी आर दास इसके अध्यक्ष तथा मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव बने। स्वराज पार्टी ने अपने को कांग्रेस के अभिन्न हिस्से के रूप में प्रचारित किया था, साथ ही अहिंसा और असहयोग के प्रति अपनी वचनबद्धता को दोहराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1922 में गया के इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? 1922 में गया के इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? इसका सही आंसर हो जाएगा चित्तरंजन दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइमन कमीशन पहली बार भारत कब आया? साइमन कमीशन पहली बार भारत कब आया? इसका सही आंसर हो जाएगा 1928 में। वर्ष 1919 के एक्ट में दस वर्षों पर इसकी समीक्षा हेतु एक संवैधानिक आयोग का गठन का प्रावधान था। आयोग को यह देखना था कि यह अधिनियम व्यवहार में कहाँ तक सफल रहा तथा उत्तरदायी शासन की दिशा में कहाँ तक प्रगति करने की दिशा की स्थिति में है। किंतु ब्रिटेन के कंजर्वेटिव सरकार ने इसकी समीक्षा हेतु दो वर्ष पूर्व ही 1927 में साइमन कमीशन की नियुक्ति कर दी थी। सर जॉन साइमन इसके अध्यक्ष थे। इस कमीशन में कुल सात सदस्य थे। चूंकि इसमें सदस्य एक भी भारतीय नहीं थे, इसलिए कांग्रेसियों ने इसे श्वेत कमीशन कहकर विरोध किया था। साइमन कमीशन 3 फरवरी 1928 को बम्बई पहुंचा था। साइमन कमीशन के विरोध में ही 1928 में लाला लाजपत राय की मृत्यु हो जाती है अधिक लाठी चार्ज होने के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव लाहौर कांग्रेस में पारित किया गया वर्ष कब?
पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव लाहौर में पारित किया गया था। कब पारित किया गया था? इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस का ऐतिहासिक लाहौर अधिवेशन हुआ था, जिसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया था। जैसे ही 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को मध्यरात्रि का घंटा बजा तो कांग्रेस अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू ने लाहौर में रावी नदी के तट पर भारतीय स्वतंत्रता का झंडा फहराया। कांग्रेस कार्य समिति द्वारा 2 जनवरी 1930 को अपनी बैठक में यह निर्णय किया गया था कि 26 जनवरी 1930 का दिन पूर्ण स्वराज दिवस के रूप में मनाया जाएगा तथा 26 जनवरी को प्रत्येक वर्ष पूर्ण स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजवाद का समर्थक कौन था और 1933 में ब्रिटिश शासन देशी राज्यों, जमींदारवाद और पूंजीवाद को उखाड़ फेंकना चाहता था? समाजवाद का समर्थक कौन था और 1933 में ब्रिटिश शासन देशी राज्यों और जमींदारवाद और पूंजीवाद को उखाड़ फेंकना चाहता था? इसका सही आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने वर्ष 1921 में पहली बार पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को उठाया था? किसने 1921 में पहली बार पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को उठाया था? इसका सही आंसर हो जाएगा मौलाना मौलाना हसरत मोहानी। वर्ष 1921 में अहमदाबाद में हुए कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता हकीम अजमल खान ने की थी। इस अधिवेशन में सर्वप्रथम मौलाना हसरत मोहानी ने पूर्ण स्वतंत्रता की मांग उठाई थी, किंतु महात्मा गांधी इस मांग के पक्ष में नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दांडी यात्रा कब की गई थी? दांडी यात्रा कब की गई थी? इसका सही आंसर हो जाएगा 1930 में। महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को नमक सत्याग्रह शुरू किया था। उन्होंने साबरमती आश्रम से 78 चुने हुए साथियों के साथ सत्याग्रह के लिए कूच किया। 24 दिन की लंबी यात्रा के बाद उन्होंने 6 अप्रैल 1930 को दांडी में सांकेतिक रूप से नमक कानून भंग किया था। नमक कानून तोड़कर औपचारिक रूप से सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुभारंभ किया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन गांधी जी के नेतृत्व में पूरे देश में फैला। तमिलनाडु में गांधीवादी नेता सी राजगोपाली ने इसका सी राजगोपालचारी ने इसका नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमक सत्याग्रह के दौरान बिहार में लोगों ने नमक बनाने के साथ साथ किस कर के विरोध के द्वारा सरकार का विरोध किया था? नमक सत्याग्रह के दौरान बिहार में लोगों ने नमक बनाने के साथ साथ किस कर के विरोध के द्वारा सरकार का विरोध किया था? इसका सही आंसर हो जाएगा चौकीदारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में खुदाई खिदमतगार को किसने संगठित किया था? उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार को किसने संगठित किया था? इसका सही आंसर हो जाएगा अब्दुल गफ्फार खां।
उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खां के नेतृत्व में खुदाई खिदमतगार नामक स्वयं सेवक संगठन स्थापित किया गया था। इन्हें लाल कुर्ता के नाम से भी जाना जाता है। लाल कुर्ती संगठन ने पठानों की राष्ट्रीय एकता का नारा बुलंद किया और अंग्रेजों से स्वतंत्रता के लिए ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध आंदोलन को संगठित किया था तथा श्रमजीवियों के हालत में सुधार की मांग की व्यवस्था किया था, जबकि अन्य प्रांतों में मुसलमान स्वयं को सत्याग्रह आंदोलन से अलग रखे थे। वहीं उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में मुसलमानों ने खान अब्दुल गफ्फार खां के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने महत्व दिया किस चीज़ का? सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने किस चीज़ों को महत्व दिया? इसका सही आंसर हो जाएगा रचनात्मक कार्य को। सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने रचनात्मक कार्यों को ज़्यादा महत्व दिया। अक्टूबर 1934 में गांधी जी ने अपना पूरा समय हरिजन उत्थान में लगा दिया और सक्रिय राजनीति से स्वयं को हटाकर हटा दिया था। सितंबर 1932 में गांधी जी ने हरिजन कल्याण हेतु अखिल भारतीय छुआछूत विरोधी लीग का स्थापना किया था तथा हरिजन नामक साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन भी किया। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? इसका सही आंसर हो जाएगा 1931। गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को संपन्न हुआ। इस समझौते में कुछ मुख्य बातें इस प्रकार है। पहला, गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने के लिए तैयार हो गई। दूसरी बात है, सभी युद्धबंदियों जिनके विरुद्ध हिंसा का आरोप नहीं था उन्हें तत्काल रिहा करने का आदेश दिया जाए। थर्ड बात था, विदेशी कपड़ों और शराब की दुकानों पर शांतिपूर्ण धरना देने का अधिकार। तीसरा बात है ये। चौथी बात है, समुद्री तटीय प्रदेशों में बिना नमक कर दिए नमक बनाने का अनुमति मिल जाए, ये चौथी बात थी। और पांचवी और आखिरी बात थी इस समय, कांग्रेस द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए तैयार हो गई। परंतु इस समझौते से जनता काफ़ी निराश थी, क्योंकि भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी न दिए जाने की जनता की मांग को किसी इसमें सम्मिलित नहीं किया गया था। Thank you दोस्तों, फिर कल मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। आप लोग जरूर पूरा ऑडियो को सुनिए और अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। Thank you, all the best.